Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC से lower pcs की जो वैकेंसी है वो आने वाली है और इस समय अगर सबसे ज़्यादा चर्चे हो रहे हैं तो वो इसी भर्ती के हो रहे हैं। और लास्ट टाइम ये जो भर्ती आई थी उसको आए हुए चार से पाँच साल जो हो गए और विद्यार्थी अब नई भर्ती का जो इंतज़ार है वो कर रहे हैं। और इसी बीच जो एक दुविधा बनी हुई है वो है lower pcs के Notification को लेकर। और ये दुविधा जो है कि Notification कब आएगा ये तो है ही है, इसके साथ-साथ जो एक सबसे बड़ी जो दुविधा है विद्यार्थियों के लिए वो ये है कि क्या ये जो lower pcs की वैकेंसी आएगी इस बार ये PET से आएगी यानी कि PET से, या फिर विदाउट PET। तो इसमें दोनों तरह के जो विद्यार्थी हैं वो अपना अपना जो तर्क है वो दे रहे हैं। जिन्होंने PET नहीं दिया इस बार उनका तर्क है कि lower pcs की वैकेंसी जो है विदाउट PET आनी चाहिए जिससे सभी को मौका मिल सके और जो PET है वो बाकी अन्य भर्तियों के लिए हो, क्योंकि lower pcs में पहले ही दो चरणों में एग्जाम होता है, प्री होता है फिर मेंस होता है, तो फिर PET की क्या ज़रूरत है। और दूसरा, जो विद्यार्थी PET दिए हैं उनका ये तर्क है कि जब सारी भर्तियां आयोग PET के माध्यम से ही करवाता है और हर साल ये PET वाला जो सिस्टम है वो बना के रखा है, हालांकि अभी उतना कुछ सफल हुआ भी नहीं है और अब जाकर लेखपाल वाली जो भर्ती है वो क्लियर हुई है, ये कह सकते हैं, जैसे भी हुई हो लेकिन आखिरकार हो गई। तो अब जाकर 2021 से जो वैकेंसी आई थी अब जाकर फाइनल हुई है, कितने साल हो गए आप देख ही रहे हैं। तो जिन्होंने PET दिया है उनका कहना है कि PET से हो अब, वो इसलिए क्योंकि इसमें कंपटीशन कम होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने 2023 का PET दिया नहीं है, तो उनका ये रीज़न चल रहा है। तो देखिए सबके अपने अपने रीज़न हैं, लेकिन किसी के कुछ कहने या करने से नहीं होगा। बच्चों ने मुहिम भी चलाई, आंदोलन भी किया है इन सब चीज़ों को लेकर, लेकिन इससे होगा कुछ नहीं, क्योंकि जो अंतिम निर्णय है वो आयोग को ही लेना है कि आखिरकार क्या करना है, PET से निकालनी है या फिर विदाउट PET। अब इसमें होता क्या है वो आगे जाकर आयोग ही डिसाइड करेगा। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पर कि ये जो है lower pcs की वैकेंसी है ये PET से आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए, तो अभी तक जो खबर पता चली है, जो बात पता चली है, वो ये पता चली है कि PET के माध्यम से ही आपकी जो ये वैकेंसी है lower pcs की वो आने जा रही है।
जिन्होंने PET नहीं दिया है उन्हें थोड़ी जो निराशा है वो ज़रूर हो सकती है, लेकिन जो बात पता चली, जो अपडेट पता चली है वो यहाँ पर आपको बताई जा रही है। तो अगर आपने PET दिया था तो अच्छी बात है, आपको हो सकता है ये एग्ज़ाम देने को मिले अगर आपके उतने मार्क्स बन रहे होंगे। और अगर आपने PET नहीं दिया था तो हो सकता है कि आप निराश हों। तो ज़्यादा निराश होने की भी ज़रूरत नहीं है, और भी एग्ज़ाम है जैसे कि UPPCS का है, आर ओ आर ओ का है, और साथ में इलाहाबाद हाईकोर्ट की भी वैकेंसी आने वाली है, तो उन सब पे आप ध्यान जो है वो दे सकते हैं। बाकी जो अपडेट पता चली थी वो आपको यहाँ पर बता दिए, बाकी आगे आयोग को डिसाइड करना है ये आपको पहले ही बताया। बाकी जो भी आयोग में होगा, आगे जो भी खबर पता चलेगी वो निश्चित तौर पर आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। Thank you. मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।